Hello everyone, I hope you all are fine. तो मैं आज इस वीडियो में आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी इन्फॉर्मेशन लाई हूँ कि मिनिमम CUET स्कोर क्या रहना चाहिए for the top colleges. Yes, ये बहुत ज़्यादा क्वेरी स्टूडेंट की आ रही है। मैंने पहले भी आप लोगों को बोला था, if you are practicing for last one year for, आप बहुत अच्छे से बहुत कॉन्सेंट्रेटेडली एक एग्ज़ाम पर कॉन्सेंट्रेट कर रहे हो एक साल से, तो आप मिनिमम स्कोर की बजाय मैक्सिमम क्यों नहीं टारगेट करते हो। बट स्टिल स्टूडेंट्स बार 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 एक ही बार पूछ रहे हैं कि मैम मिनिमम स्कोर का भी थोड़ा सा आइडिया दे दीजिए। तो स्टूडेंट्स उसी के लिए ये वीडियो है जिसमें स्टूडेंट्स की सारी क्वेरीज भी दूर हो जाएं। एंड I know कि हाँ होता है मिनिमम स्कोर भी थोड़ा आइडिया होना चाहिए, सो उस अकॉर्डिंग सब अपना टारगेट कर कर चलते हैं। ठीक है, तो लेट्स डिस्कस अबाउट इट। देखिए अब मिनिमम स्कोर की बात करते हैं। ए, ऐसा कुछ ऐसा चाहिए, कोई नॉर्म नहीं है कि इतना ही मिनिमम स्कोर रहना चाहिए। बट पता है हमारा जो मिनिमम स्कोर होता है ना वो भी कुछ फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। सबसे पहला डिपेंड करता है category पे। अब सभी को पता है कि category वाइज हमारी कट ऑफ्स आती हैं, ठीक है। तो किसी category के लिए कट ऑफ कुछ और होती है, किसी category के लिए कुछ और होती है, तो वो वैरी कर जाती है। अब इसमें भी आप लोगों के लिए पास ट्विस्ट होता है कि जब वो वैरी करती है तो आप सब परेशान हो रहे होते हो कि उसका इतना आ गया। अरे it is perfectly decided. Okay, so, uh, हमारी जो होता है ये category पर डिपेंड करती है। सेकंड जो होता है course पर डिपेंड करती है और College पर भी डिपेंड करती है। ठीक है, course पर तो डिपेंड करती है। थर्ड फैक्टर है हमारा जो है College, College पर डिपेंड करती है, सीट्स पे डिपेंड करती है। There are many factors basically, इन सब पर क्या करती है ये सारा क्राइटेरिया डिपेंड करता है अबाउट द कट ऑफ। ठीक है, so general level what will be a minimum score. अब बात करते हैं कि ना नॉर्थ कैंपस कॉलेजेस सबको पता है बहुत अच्छा टारगेट होता है और बहुत अच्छे से कट ऑफ आती है। बट क्या आपने कभी ये सोचा है कि सु, अ, जो हमारा Delhi University का नॉर्थ कैंपस है उसमें भी दो पार्ट में डिवाइड करते हैं हम लोग। ठीक है, एक होता है सुपर हाई कट ऑफ जिसमें आती है, ठीक है, super high cut off SRCC, Saint Stephen's, Hindu, Miranda में आ जाते हैं। ठीक है, फिर होते हैं हाई कट ऑफ कॉलेजेस। अब आपको पता होगा यहाँ पर तो ना क्या होता है, हंड्रेड परसेंटाइल भी वो लोग मांगते हैं। सो ये तो सुपर हाई कट ऑफ वाले हैं। दूसरे नॉर्थ कैंपस के कॉलेजेस हैं जिनकी कट ऑफ हाई रहती है, not super high, that is Ramjas, Hansraj, K M C, S G T B और दौलत राम। ठीक है, इनकी अब ये होता है कि हाँ डेफिनेटली इनकी भी स्कोर हाई होता है, परसेंटाइल हाई ही ये टारगेट करते हैं, बट फिर भी इनका इतना हाई नहीं होता है। ठीक है, अब हम देखते हैं यहाँ पर सुपर हाई कट ऑफ्स वाले, ये सेवन एटी फाइव प्लस स्कोर होता है। इनका स्कोर कितना होता है, सेवन एटी फाइव प्लस स्कोर होता है इनका। इतने स्कोर के बाद आप सोच सकते हो इस College पे, ठीक है, इतना हाई सुपर हाई कॉलेजेस को आप सिर्फ इसी कट ऑफ पर क्रॉस कर सकते हो। High cut off 770 plus score जिसका होगा ना, वो इस कॉलेज में लाई कर जाएगा, ठीक है। अब देखो बहुत सारा होता है, सबको पता है कि इस कट ऑफ में ला आना है, उसके लिए बहुत सब कुछ हमारे पास होना चाहिए। लाइक हमारे को तीन सेक्शंस का एग्ज़ाम देना होता है, डोमेन वाला फर्स्ट होता है हमारा जो इंग्लिश होता है लैंग्वेज वाला मेनली, और सेकंड हमारा डोमेन का होता है, और थर्ड हमारा जनरल टेस्ट होता है। सो, उसी के लिए हम लोगों ने बैच भी ज्वाइन लॉन्च किया है आप लोगों के लिए, आप हमारे बैचेस में भी ज्वाइन हो सकते हो। सो, ये हमारे रैंकर्स बैच है, रैंकर्स बैच। अब ये बैच है हमारा, ये हमारे रैंकर्स बैच है, rankers batch for commerce stream. यहाँ पर आप ज्वाइन हो सकते हो section one, section two and section three. Section one is for English language और इंग्लिश और हिंदी बोल सकते हैं हम लोग, और सेक्शन टू में हम कॉमर्स डोमेन प्रोवाइड कर रहे हैं। Section three is for our general test, और ये इतने में आपको मिल जाएगा। दूसरा है हमारा rankers batch for humanities stream और section one, section two, section three. Section one is for Hindi and English, section two humanities domain के subjects and section three is our general. फिर है rankers batch for science stream, that is यहाँ पर भी सेक्शन वन में इंग्लिश, हिंदी, सेक्शन टू फिर science domain, section three general test आप लोगों को मिल जाएगा just at a price of this. और आप इस व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो, वो आपको आप हमारी सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। So guys if you have any query related to this आप कर सकते हो, और ये सब बैचेस आपको सब्जेक्ट वाइज मिल रहे हैं सो that आपकी तैयारी सॉलिड हो सके। Alright, thank you so much and I hope this video is helpful for all of you. और आप लोग जब टारगेट कर रहे हो तो हाईएस्ट को टारगेट करो, मिनिमम नहीं। हाँ, मिनिमम का एक हमारे पास आइडिया होना ज़रूरी होता है, सो उसके लिए मैंने आप लोगों को एक वीडियो प्रोवाइड कर दी है। Thank you so much and I hope this video is helpful for all of you.